हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का SHIVA के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आप तोता पालने जा रहे हैं तो 10 बातें आपको ज़रूर जान लेनी चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेकिन शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिलते रहेंगे। इसके अलावा आप लाइक का बटन हिट करने में कंजूसी बिल्कुल भी ना करें, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। जब भी हम parrot लेकर आते हैं, हमें कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। तो वो बातें क्या हैं, उनको मैंने 10 पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये सारी बातें आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। तो चलिए, सबसे पहला, तोते को घर लाते समय आपको ये ध्यान देना है कि आपका बेबी parrot कहीं बीमार तो नहीं है। उसके हाथ, पैर, चोंच, पंख, ये सारी चीज़ें आप बहुत ध्यान से देखिए। साथ ही साथ उसकी एक्टिविटी को भी ध्यान में रख कर ही लाइए, यानी कि जल्दबाजी में आप तोते को घर में बिल्कुल मत लाइए, क्योंकि कई बार बीमार तोते आप घर ले आते हैं और उसके बाद उनका जो एंड होता है वो काफ़ी दर्दनाक होता है। जब भी आप तोते को घर लेकर आते हैं तो एक हफ्ते तक आपको अपने तोते को बहुत ही ध्यान से वॉच करना होता है। पूरे दिन भर में उसकी क्या-क्या एक्टिविटी रहती हैं, यानी कि जब वो भूखा होता है तो वो क्या एक्टिविटी करता है, वो अगर पॉटी कर रहा है तो उसकी क्या एक्टिविटी है, इन सारी चीज़ों को आपको बहुत ही ध्यान से वॉच करना है। नंबर थ्री, पालतू parrot या फिर बेबी parrot कभी भी आज़ाद करने के लिए या उड़ाने के लिए नहीं होते दोस्तों। अगर आप कहीं ये सोच रहे हैं कि आप इन पैरट्स को लाकर और उड़ा देंगे तो इससे ज़्यादा ख़राब काम आप parrot के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि जो parrot हमेशा से केज में बंद हैं या फिर जो बेबी parrot हैं जिनको बचपन से ही अपने पेरेंट्स से दूर कर दिया गया है, उन पैरट्स को बिल्कुल नहीं पता कि आज़ाद आकाश में वो किस तरह से सर्वाइव कर सकते हैं। उनके सर्वाइवल के चांस वन परसेंट होते हैं। तो इस तरह की मान्यता आप बिल्कुल भी ना करें और ना ही किसी को करने के लिए कहें। इसके बाद फोर्थ पॉइंट, सुबह का वक्त जब होता है तो 15 मिनट से लेकर आधा घंटा आप अपने parrot के साथ ज़रूर बिताएं। आप चाहे तो केज को अपने पास में रख लें, अगर आपका parrot केज में रहता है तो चाय पीते वक्त आप उनके पास रहें और उनसे बातचीत करें, ताकि उनको अपनापन एहसास हो, उनको अपनेपन का एहसास हो कि ये कोई हमारा फैमिली मेम्बर है। तो सुबह के 15 से 20 मिनट, आधा घंटा जितना भी आप बैठ सकते हैं और इतना वक्त उनके पास बैठकर आप उनसे बात करें ताकि उनको आपके साथ फैमिली वाली फीलिंग आए। नंबर फाइव, सुबह के वक्त ही बर्ड की एक्टिविटी सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलती है। वहीं से आपको दिन की शुरुआत कैसे होने वाली है ये पता चल जाता है। कई बार आपका बर्ड जो है वो सुस्त नज़र आता है तो वो सुबह के वक्त ही आपको दिख जाएगा। जैसे आप उसके लिए दाना पानी रखेंगे तो उसकी एक्टिविटी आपको पता चल जाएगी कि क्या वो रोज़ के जैसा ही एक्टिव है या आज कुछ मूड आपको उसका शांत दिख रहा है। तो सुबह के वक्त इस चीज़ को आप ज़रूर देख लें। नंबर सिक्स, पंख ट्रिम करने का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि आप उनके पंखों को कटवा दें, क्योंकि ट्रिम करना जैसे कि लड़कों में ये होता है कि दाढ़ी ट्रिम करना और दाढ़ी को बिल्कुल कटवा देना, इन दोनों बातों में फ़र्क होता है दोस्तों। तो पंख कटने से तो तोते चोटिल हो जाते हैं, उनको नुकसान पहुंचता है, लेकिन पंखों को ट्रिम करने का जो तरीका होता है उसमें से वो उन दो चार पंखों को हटाया जाता है, ट्रिम किया जाता है, जिनसे कि वो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर उड़कर ना जाएं। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो परिंदे उड़ नहीं सकते, वो उड़ सकते हैं, लेकिन कुछ हाइट तक उड़ सकते हैं। जैसे कि आप घर में रहते हैं, पंखा वगैरह चलता है तो उससे उनकी बचत हो जाती है, उनको वो नुकसान नहीं होता है। तो पंख आप ट्रिम करवा सकते हैं। नंबर सेवन, खाने में सीड्स, वेजिटेबल, फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स, इनका रेशियो बिल्कुल आप नपा तुला रखें। सीड्स आपको हमेशा थर्टी परसेंट देने हैं, बाकी के सेवेंटी परसेंट को आपका इनका तोते का जो पेट है वो आपको सेवेंटी परसेंट फ्रूट और वेजिटेबल से ही भरना है। इसको आप ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि उनके तीनों डाइट में आप सिर्फ और सिर्फ सीड्स रखते हैं। चाहे सीड्स इनको कितना भी पसंद हो, लेकिन वेजिटेबल और फ्रूट्स इनके लिए ज़रूरी है, जिससे कि इनको सारा न्यूट्रिएंट्स मिल सके। नंबर एट, घर के हर एक मेंबर से आपके बेबी parrot का, आपका आपका जो पेट है उससे घुलना मिलना बहुत ज़रूरी है। हर घर का हर व्यक्ति उससे मिले और हर व्यक्ति उससे फैमिलियर हो, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कई बार जैसे जो जिससे सबसे ज़्यादा खुले होते हैं वो व्यक्ति अगर कहीं बाहर चला जाए तो बाकी लोगों के साथ भी वो फैमिली वाला फीलिंग उसके अंदर रहे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि घर के हर एक मेंबर के साथ आपके parrot की बॉन्डिंग अच्छी बन जाए। नंबर नाइन, नंबर नाइन, नीम, हल्दी, एलोवेरा का उपयोग आप सबसे ज़्यादा कीजिए इनके नहलाने के लिए। पानी में आप नीम या तो उबाल दीजिए या चुटकी भर हल्दी उबाल दीजिए या फिर एलोवेरा का जो जेल होता है उसको उबाल कर और छान कर आप अपने parrot को शावर दें। पंद्रह दिन में ये एक्टिविटी आप कर सकते हैं गर्मियों में। सर्दियों में थोड़ा सा आप दो महीने, ढाई महीने, तीन महीने का भी गैप कर सकते हैं। ऐसी तरह से बरसातों में भी। तो उस पानी से अगर आप अपने parrot को नहलाते हैं तो उसके पंखों में हल्के फुल्के अगर कहीं जर्म्स, कीड़े लग जाते हैं तो वो जल्दी से वॉश आउट हो जाते हैं। प्लस इनके जो स्किन होती है वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही शाइनी हो जाती है।
नंबर टेन, केज को रात के समय हमेशा ढककर, जब भी आपका parrot आराम करता है केज के अंदर, तब आप उसको ढकने की आदत डालिए, जिससे कि वो चिड़चिड़ा ना हो, डिप्रेशन में ना हो। क्योंकि नेचुरली भी अगर आप देखेंगे, परिंदे आप देखते हैं कि छः बजते ही वो अपने अपने घोंसलों में चले जाते हैं, अंदर घुस जाते हैं, खो में चले जाते हैं और फिर वो सुबह छः बजे ही निकलते हैं। तो आप बारह घंटे तो इनको नहीं डाल सकते, लेकिन जितनी भी देर आप इनको केज में रख रहे हैं, जब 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 ये सोने के लिए रात को जाते हैं तो उस समय पर आप इनके केज को ढक कर रखिए, क्योंकि आपकी लाइट्स तो जली रहेंगी, लेकिन पैरट्स को अंधेरा चाहिए। तो हमेशा ये आदत डालें कि आपका parrot एक बहुत शांति वाली अंधेरे की नींद ले, तो ये ज़रूरी है कि आप उसके केज को अच्छी तरह से ढक दें। तो आज का वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, ऐसी उम्मीद करती हूँ। अगली वीडियो में फिर कुछ और नया लेकर आएंगे और अभी मुझे और SHIVA को आप कर दीजिए। Bye bye.